मैठी मठ्री बनाने के लिए मैंने याँ पर लिया है नैदा, मैठा में पर लिया है अजवाइन एक टेबल स्पून, कसूरी मैठी, पानी एक चथाई, तेल और नमक, नमक पेस्ट के लिए मठ्री बनाना शुरू करते हैं, सबसे पहले हम यह अपना नेदा लिया है अजवाइन, नमक, और ममाली, कसूरी मैठी, इसमें सब्सक्राइब करते हैं और ओल, अब में इस सब को अच्छे से मिक्स कर देंगे, अभी हम पानी में डाली है अपी अच्छे से मिक्स हो गया है, अब उन दिसमें धीरे-धीरे पानी आप करेंगे हम हमारा डो तयार करेंगे, डो हमें हमारा जो है, नहीं तो हमारी जो मठ्री है, वो खस्ता नहीं बनेगी अब इसमें चोड़ा सा पानी और आप कर लेंगे तो हमारा रेड़ी है, अब हम इसको पंदा मिट क्लिए ठट देंगे ऐसे ही हमारा डो तयार है, इसके हुँ मठ्री अबनाना शुरू करेंगे, हम इस तरीके से करेंगे अब हम इसमें तेन डालेंगे देखी फ्रेंड्स हमारी सारी मठ्री अबनकर रेड़ी है, अब हम इसे फ्राइ करना शुरू करते हैं अब हम इसमें तेल डालेंगे मठ्रियों को हमें डीफ फ्राइ करना है तो इसलिए हम इतना ही तेल देंगे अब हम तेल को अच्छे से गरम होने देंगे तेल हमारे गरम होट्ट का है, अब हम गैस अपने मिलें कर देंगे एक एक करके अब हम इसको मीडियम फ्लेम पर ही पकाएंगे है अब हम इने मीडियम फ्लेम पर फ्राय करेंगे जिर्णा करना है यह इंदए जी तरऊ करना है ताकि यह अंदर से अच्छे इस्टाइब हो सके अगर हम हाई विज़ इस अर्व से कच्छी रह जा में कि आप जी और मिन्हें एक बार इस तरीके से पल्ट देंगे कि अवुने को एक बार प्रत जी इस थे हर नी न अब देखिए हमारी मठ्रिया तरियार है तो हम देश आफ कर देंगे और इन्हें एक प्लेट में निकाल देंगे कर देंगे ओर एक प्लेट में एक मैं आर देंगे और इन्हेंग OH liar